Hey guys, welcome back my YouTube channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में ham janenge WhatsApp पे बात करते समय या चैटिंग करते समय आप किस तरह डिफरेंट डिफरेंट टाइप से डिफरेंट डिफरेंट फ्रंट में मैसेज भेज सकते हैं ताकि अगला बंदा सोचकर खुश हो जाए या आश्चर्य में पड़ जाए कि आपने ऐसा किया कैसे। तो अगर आप भी चाहते हैं डिफरेंट डिफरेंट फ्रंट में मैसेज भेजना तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। मैंने बहुत ही कम समय में आपको बताने की कोशिश किया हूँ कि आप डिफरेंट डिफरेंट front style में आप कैसे किसी को मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए बिना किसी बकवास के शुरू करते हैं। अगर आप भी चाहते हैं किसी से भी चैट करते समय आप डिफरेंट डिफरेंट front style में डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल के मैसेज भेजना, तो सिंपली हमें इसके लिए WhatsApp पे जाना होगा। WhatsApp जाने के बाद यहाँ से किसी का भी ऐसे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। वहाँ के वहाँ जाने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, तो यहाँ से हमें कीबोर्ड निकाल लेना है। कीबोर्ड निकालने के बाद यहाँ पे कॉर्नर साइड में कुछ ऐसा देखने को मिलेगा, तो सिंपली हमें इस पर प्रेस करना है। प्रेस करते ही इसमें बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जैसे language, theme, font, number row, text editing. इसके अलावा बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। तो हमें front style अलग अलग से एसएमएस करना है, तो उसके लिए हमें सिंपली यहाँ फॉन्ट ऑप्शन देखने को मिलेंगे, तो सिंपली यहाँ हमें प्रेस करना होगा। और देखिए प्रेस करते ही यहाँ हमें बहुत सारे फ्रंट्स देखने को मिलेंगे। देखिए यहाँ बहुत सारे हमें फ्रंट्स देखने को मिल रहे हैं। तो आप जिस भी फ्रंट्स में लिखना चाहते हैं, जैसे इस फ्रंट्स में लिखना चाहते हैं तो ऐसे लिखेगा, फिर ऐसे लिखना चाहते हैं, देखिए इस फ्रंट में सिंबल्स में लिखना चाहते हैं तो ऐसे लिखेगा, बोल्ड इटालिक में लिखना चाहते हैं तो ऐसे लिखेगा। इसके अलावा आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, आपको जो अच्छा लगेगा। और सिंपली आप नॉर्मल लिखना है तो नॉर्मल यहाँ डिफ़िकल्ट पे प्रेस करेंगे। डिफ़िकल्ट पे प्रेस करते ही यहाँ हमें नॉर्मल टाइपिंग शुरू हो जाएगा, यानी नॉर्मल फ्रंट्स में लिखाना शुरू हो जाएगा। फिर अगर आप चाहते हैं इसे हटाना तो यहाँ पे हमें क्रॉस का साइन दिया हुआ है, तो सिंपली यहाँ हमें प्रेस करना होगा। प्रेस करते ही ऐसा हट जाएगा और आप जिस भी फ्रंट्स में लिखना चाहते हैं वहाँ लिख सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएं आगे आपको कौन सी टॉपिक पे वीडियो चाहिए। मिलते हैं नई एक अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।